Hello dear friends, welcome exam Guru ji. आज का जो हमारा वीडियो है इसमें टॉप 50 का पार्ट नंबर 11 आपके लिए लेके आए हैं। तो जिसने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को दबा लीजिए। तो ये जो मॉक टेस्ट हम आपको प्रोवाइड कर रहे हैं, इसका जो आपको अगर प्रैक्टिस करनी है तो आप हमारी वेबसाइट पर विजिट कीजिए। वेबसाइट पर जाइए, वहाँ पर और आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों सेक्शन में ये वाला जितने भी क्वेश्चन है 50 वो आपको मिल जाएंगे वहाँ पर, तो आप विजिट कर सकते हैं। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, if fluid which has shear stress जो होता है वो प्रोपोर्शनल होता है to the rate of shear strain, उसको हम कौन सा फ्लूइड हम बोलते हैं। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो वो कौन सा ऐसा फ्लूइड होता है जो शियर स्ट्रेस के प्रोपोर्शनल होता है, तो ऑप्शन नंबर डी हमारा आंसर बन जाएगा। रियल फ्लूइड जो होता है जिसके पास शियर स्ट्रेस जो होता है वो प्रोपोर्शनल होता है रेट ऑफ शियर स्ट्रेन के, या फिर शियर स्ट्रेन के वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेन जो होता है वो भी आपको यहाँ पर देखने को मिल सकता है, ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन देखिए, तो एस आई यूनिट जो होता है काइनेमेटिक विस्कोसिटी का वो क्या होता है। एस आई यूनिट जो होता है काइनेमेटिक विस्कोसिटी का वो क्या होता है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो इस क्वेश्चन में हमारा आंसर हो जाएगा metre square per second, metre square per second, it means कि बी हमारा आंसर हो जाएगा। ये प्रैक्टिस के लिए हम आपको प्रोवाइड कर रहे हैं, तो जो प्रैक्टिस करना चाहते हैं वो हमारे यूट्यूब चैनल पर प्रैक्टिस कर सकते हैं। जिनको स्टडी ही करनी है तो आप हमारी वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं। अगर आप हमारी वेबसाइट पर जाते हैं तो वहाँ पर आपको आज तो नहीं मिलेगा ये मॉक टेस्ट, कल मिल जाएगा आपको, एक, एक या दो दिन के बाद आपको मिल जाएगा, तो आप वहाँ पर जाकर भी लगा सकते हैं। देखिए अगर किसी को बहुत ही अर्जेंट ज़रूरत है तो आप हमारे चैनल पर विजिट कर सकते हैं। यहाँ पर आपको सबसे पहले मिलेगा और वेबसाइट पर थोड़ा लेट मिलेगा, क्योंकि हमें थोड़ा बहुत करेक्शन भी करनी पड़ती है। जैसे कि अगर हो सकता है कि वीडियो में कोई प्रॉब्लम आ जाती है तो हमें थोड़ी बहुत करेक्शन वहाँ पे करनी पड़ेगी, तभी हम आपको प्रोवाइड कर सकते हैं। तो आप देख लीजिए, अगर आप वेबसाइट पर जाना चाहते हैं वेबसाइट पर जा सकते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, unit of dynamic viscosity of a fluid is. Unit जो होता है डायनामिक विस्कोसिटी का वो क्या होता है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इस क्वेश्चन में हमारा आंसर जाएगा newton second per metre square, newton second per metre square, option D हमारा आंसर हो जाएगा। आपको लास्ट में अपना स्कोर भी लिखना है कि आपने आउट ऑफ 50 में कितना स्कोर किया है। कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए, आपको अपनी एबिलिटी का पता लग जाएगा कि आप कितने क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं, क्योंकि ये सारे क्वेश्चन हमने आपको करवाए हैं, फिर भी आप सॉल्व कर सकते हैं या फिर नहीं कर सकते हैं, इसका आपको पता तब लगेगा।
देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, in which of the following unit the kinematic viscosity of fluid express. तो मैंने पीछे भी आपको बताया था कि metre square per second, metre square per second किस में दिया गया, ऑप्शन बी में हमारा दिया गया है। तो काइनेमेटिक विस्कोसिटी का यही यूनिट होता है। अगला क्वेश्चन देखिए, what is, uh, what is equal to measurement of one mu U A. One U A जो होता है वो किसके बराबर होता है, वन यू ए जो होता है किसके बराबर होता है, तो ये होता है, मैंने आपको बताया था ten raise to power minus six A के बराबर होता है। Ten raise to power minus six A, it means कि सी हमारा आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, compressibility is reciprocal to. Compressibility जो होती है वो किसके रेसिप्रोकल होती है, ये फ्लूइड मैकेनिक्स का क्वेश्चन है और ये कई बार ssc je में पूछा जा चुका है। तो इस क्वेश्चन का आपको ध्यान रखना है कि कंप्रेसिबिलिटी से आपको क्वेश्चन ये पूछा जाएगा ही जाएगा। तो कंप्रेसिबिलिटी जो होती है, जो मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी होती है उसके बल्क से मॉडुलस के रेसिप्रोकल होता है। ऑप्शन ए हमारा आंसर हो जाएगा। बल्क मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी जो होती है उसके रेसिप्रोकल होता है ये। अगला क्वेश्चन देखिए, which of the following is the ratio of absolute velocity to mass density. इनमें से ऐसा कौन सा होता है चारों में से, वो हमें बताना है जिसका जो रेशियो होता है it is defined as the ratio of absolute velocity to mass density, उसको हम काइनेमेटिक विस्कोसिटी बोलते हैं। काइनेमेटिक विस्कोसिटी हम बोलते हैं। ये एक डेफिनेशन है, रेशियो नहीं है। रेशियो भी आप बोल सकते हैं, डेफिनेशन भी आप बोल सकते हैं, एक ही बात है। अगला क्वेश्चन देखिए, arrange the following medium solid liquid gases in the descending order of speed through sound. Speed of, uh, sound, जो स्पीड होती है, आवाज़ जो होती है, उसकी आवाज़ जो होती है हमें डिसेंडिंग ऑर्डर में लिखना है कि सॉलिड लिक्विड गैसेस में, uh, कौन सा आता है। इनके थ्रू अगर हम आवाज़ जो होती है हमारी, उनको अगर हम इनके थ्रू बोलेंगे तो क्या होगा, डिसेंडिंग ऑर्डर में हमें बताना है। तो सबसे पहले सॉलिड होगा, फिर लिक्विड, फिर गैसेस। ऑप्शन ए हमारा आंसर डिसेंडिंग ऑर्डर में आ जाएगा। अब नेक्स्ट देखिए, the condition of no slip at rigid boundaries applicable to. Condition जो होती है नो स्लिप की, वो रिजिड बाउंड्री के लिए एप्लीकेबल होती है किस तरह के फ्लूइड के लिए, क्योंकि यहाँ पे, अ, फ्लूइड के बारे में ही पूछा गया था। देखिए तो नो स्लिप की जो कंडीशन होती है नॉन न्यूटोनियन फ्लूइड जो होता है उसमें आपको देखने को मिलती है। ऑप्शन डी हमारा आंसर हो जाएगा। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, काइनेमेटिक विस्कोसिटी का यूनिट क्या होता है, मीटर स्क्वायर पर सेकंड। ये मैंने अब तीन बार क्वेश्चन ये डिस्कस हो चुका है इसी वीडियो में। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और जो डायनामिक विस्कोसिटी होती है ये दोनों यूनिट बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये हर एक स्टेट के जेईई में एग्जाम में पूछे गए हैं। तो इस क्वेश्चन का आपको खास ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन देखिए, the soil transported and deposited by gravitational force are term as. जो सॉइल ट्रांसपोर्ट किया जाता है या फिर डिपॉजिट किसी जगह पर जमा किया जाता है, जमा हो जाए उस, अ, किसके दूर, ग्रेविटेशनल फोर्स के द्वारा, वो कौन सा सॉइल होता है। रेजिडुअल सॉइल तो नहीं होगा क्योंकि मैंने आपको बताया था कि रेजिडुअल सॉइल जो होता है, अ, जो सॉइल होते हैं उनको हमने दो कैटेगरी में डिवाइड किया हुआ है। एक रेजिडुअल सॉइल होता है, दूसरा ट्रांसपोर्टेड सॉइल होता है। तो ट्रांसपोर्टेड सॉइल की सब कैटेगरी होती है, तो इनमें से एक कैटेगरी यही भी है, तो ये कॉलुवियल सॉइल की कैटेगरी में आएगा। ऑप्शन बी हमारा इस क्वेश्चन में आंसर आज हो जाएगा। ग्ले-, ये ग्लेशियर के द्वारा ही ट्रांसपोर्ट किया जाता है। ऑप्शन सी जो है ये ग्लेशियर ड्रिफ्ट जो होता है ये ग्लेशियर के द्वारा ट्रांसपोर्ट किया जाता है। अब नेक्स्ट देखिए, dash soil is the substance existing on the earth surface which grow and develop plant life. ये क्वेश्चन मैंने आपको सारे ही करवाए हुए हैं, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सॉइल मैकेनिक्स का जिसने फर्स्ट पार्ट नहीं देखा है वो जाकर देख सकता है। तो जो यहाँ पे बोला कि डैश, यहाँ पे बोला कि डैश सॉइल, कौन सा सॉइल होता है जो कि एक सब्सटेंस है जो आपको देखने को मिलता है exist on the surface of earth surface. Earth surface आपको देखने को मिलता है जो क्या करता है, ग्रो करता है, डेवलप करता है प्लांट की जो लाइफ होती है। तो वो क्या होता है, एग्रीकल्चरिस्ट। एग्रीकल्चरिस्ट जो सॉइल होता है, जो एग्री करने, एग्रीकल्चर करने लायक होता है, कृषि करने योग्य जो सॉइल होता है वो। नेक्स्ट देखिए, silt is a dash. Silt क्या होती है, सिल्ट है, सिल्ट क्या होती है, नॉन कोहेसिव, कोहेसिव, ग्रेवल या फिर, अ, एग्रीगेट। तो सिल्ट जो होती है वो क्या होती है, वो कोहेसिव सॉइल होती है। बी हमारा आंसर हो जाएगा। ग्रेवल एंड एग्रीगेट जो होते हैं ये दोनों, अ, ये नॉन कोहेसिव होते हैं, इनको हम कोहेसिव, अ, कोहेजनलेस सॉइल बोल सकते हैं। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। अब नेक्स्ट देखिए, मैक्सिमम साइज की बात हो रही है क्ले के लिए, तो कितना साइज होता है। जो क्ले का साइज होता है वो जीरो पॉइंट दो तीन जीरो दो एम एम से लेकर, अ, जीरो दो जीरो दो एम एम तक होता है। तो मैक्सिमम के बारे में पूछा गया तो ये हमारा मैक्सिमम होता है, ये मिनिमम होता है। तो मैक्सिमम हमारा ये आंसर हो जाएगा, ये मिनिमम के लिए होता है। सी इस क्वेश्चन में आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, क-, common sand is variety of, common sand जो होता है किसकी वैरायटी होती है, वो क्वार्टरजाइट जो होता है उसकी होती है। क्वार्टर जो होता है इसकी वैरायटी होती है, मुख्य रूप में ये यही पाया जाता है कॉमन सैंड जो होता है। वैसे फेल्सपर भी होता है, लेकिन जो मुख्य, अ, माइका भी होता है, इसको आप भूल जाइए दोनों को, ये दोनों, अ, तीनों ही होते हैं, लेकिन जो मेन होता है वो ये यही होता है, ऑप्शन बी।
अब अगला देखिए, value of mobilise cohesion is, C M जो होता है इसकी वैल्यू कितनी होती है, वो, अ, सी से कम भी हो सकती है, बराबर भी हो सकती है, मोबिलाइज वैल्यू जो होती है कोहेजन की। सो ए हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, an isobar is a line which connect all points below the ground surface at which. Isobar जो होती है एक लाइन होती है जो कनेक्ट करती है सभी पॉइंट्स को ग्राउंड सरफेस के नीचे एट वर्टिकल स्ट्रेस जो होता है, जहाँ पर वर्टिकल स्ट्रेस सेम होगा वहाँ पर ये सेम होगा, अ, केम नहीं होगा, सेम है इसकी जगह। अगला क्वेश्चन देखिए, तो wind blown soil is associated with, wind के द्वारा जो सॉइल ट्रांसपोर्ट की जाती है उसको हम आयोलीन सॉइल बोलते हैं एंड इसका जो एग्जाम्पल होता है वो लोएस होता है। ऑप्शन सी आंसर हो जाएगा। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है कि ब्लैक कॉटन सॉइल जो होती है वो अनसूटेबल होती है फाउंडेशन के लिए, उसका क्या कारण है? तो उसका ये कारण है कि वो वॉल्यूमेट्रिक चेंज होता है, या फिर वॉल्यूम होगा, वॉल्यूमेट्रिक चेंज होता है with change of atmospheric condition. अगर हमारी एटमॉस्फेरिक कंडीशन चेंज होगी तो वॉल्यूम जो होती है वो चेंज हो जाती है ब्लैक कॉटन सॉइल की। एंड उसमें स्वेलिंग की प्रॉपर्टी भी होती है, स्वेल थोड़ा गलत लिखा हुआ है, स्वेल एक्सेसिवली व्हेन वेट, गीला होता है, गीला होने पर ही अत्यधिक फूलती है, तो ये बिल्कुल सही है। एंड श्रिंक व्हेन ये ड्राई, सूखा होने पर ही अत्यधिक सिकुड़ जाती है, श्रिंक हो जाती है, तो ये सभी कारण होते हैं। ऑप्शन डी हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। अब देखिए नॉन कोहेसिव या फिर कोहेजनल सॉइल कौन सा होता है? सैंड ग्रेवल होता है, क्योंकि सिल्ट और क्ले जो होते हैं वो कोहेसिव होते हैं। अगला देखिए, effective throat thickness and size of weld are connected as, तो ये सी इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा, T is equal to K into S. अगला देखिए, the type of weld use to connect two plates at a lap joint is called, उसको हम फिलेट वेल्ड बोलते हैं। डी हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, तो फिलेट वेल्ड हुज एक्सिस जो होता है वो पैरेलल होता है डायरेक्शन ऑफ अप्लाइड लोड, उसको हम साइड फिलेट वेल्ड बोलते हैं। डी हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। अब इस क्वेश्चन को देखिए, फॉर ए स्टैंडर्ड 45 डिग्री का फिलेट वेल्ड है तो रेशियो जो होता है size of fillet to throat thickness का वो under root two ratio one होता है। सी इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the actual thickness of a butt weld when compare to the thickness of plate, तो वो कम होती है, लेस होती है। ए हमारा आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या बोल रहा है कि इफेक्टिव थ्रोट थिकनेस जो होती है फिलेट वेल्ड की वो किसके बराबर होती है। ये भी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन मैं आपको होमवर्क के लिए दे, दे रहा हूँ, आपको कमेंट बॉक्स में इस क्वेश्चन का आंसर जो है वो लिखना है, क्योंकि ये क्वेश्चन हम सारे ही डिस्कस कर चुके हैं, लेकिन हम प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं। तो आपको होमवर्क के लिए क्वेश्चन है, सॉल्व कीजिए, 25 का इतना होगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मिनिमम साइज होता है बेल्ट का four nine point five M M thick plate के लिए कितना होता है, कितने एम एम होता है मिनिमम साइज होता है वेल्ड का। तो अगर हमारी जो प्लेट है उसकी थिकनेस 10 एम एम से कम है तो उस केस में हमारी जो मिनिमम साइज होता है बेल्ट का वो 3 एम एम लेते हैं। इट मीन्स कि ये 9 से कम आ रहा है, 10 से कम ही आ रहा है, साढ़े नौ जो है, तो हमारा आंसर 3 एम एम होना चाहिए, लेकिन यहाँ पे नहीं दिया गया तो इसलिए हमारा आंसर ये हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the throat of in fillet weld, throat जो होती है फिलेट वेल्ड में वो क्या होती है? तो थ्रोट जो होती है एक परपेंडिकुलर डिस्टेंस होती है from the root of the hypotenuse जो होता है उन दोनों के बीच का डिफरेंस होता है। ऑप्शन डी हमारा आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, effective length of fillet weld, effective length जो होती है फिलेट वेल्ड की वो किसके बराबर होती है? इफेक्टिव लेंथ किसकी? फिलेट वेल्ड की किसके बराबर होती है? वो टोटल लेंथ माइनस उसमें 2 कर देंगे इंटू वेल्ड का साइज कर देंगे, वो हमारे पास क्या आ जाएगी, इफेक्टिव लेंथ जो होती है फिलेट वेल्ड की वो आ जाएगी। ऑप्शन बी आंसर बन जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which of the following is the mode of failure in fillet weld material. Fillet weld में कौन सा फेलियर का मोड होता है आपको ये बताना है। जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को दबा लीजिए। तो इस क्वेश्चन में हमारा आंसर बी आंसर हो जाएगा, मोड ऑफ फेलियर। अगला क्वेश्चन देखिए, the size of fillet weld is indicate by. Fillet weld होता है उसका साइज होता है किसके द्वारा इंडिकेट या फिर दर्शाया जाता है? तो वो दर्शाया जाता है साइड ऑफ ट्रायंगल जो होती है फिलेट वेल्ड की, उसके द्वारा आप इंडिकेट या फिर दर्शा सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, from limiting deflection point of view, limiting deflection का जो पॉइंट ऑफ व्यू से हम देखते हैं तो use of high strength steel जो होता है आरसीसी बीम में वो हमें क्या, अ, रिजल्ट देता है, क्या देता है रिजल्ट? अगर आप हाई स्ट्रेंथ का स्टील यूज करते हैं आरसीसी बीम में तो हम किस पॉइंट ऑफ व्यू से देख रहे हैं, लिमिटिंग डिफ्लेक्शन के पॉइंट ऑफ व्यू से दे रहे हैं, तो हमें क्या देखने को मिलेगा, तो हमें जो डेप्थ होती है वो इंक्रीज होते हुए देखने को मिलेगा। अगला क्वेश्चन देखिए, load on a lintel assume as uniformly distributed. जो लिंटल के ऊपर लोड आ रहा है तो वो उसको हम यूडीएल लोड कंसीडर कर रहे हैं। तो if the masonry above it is up to height of, तो वो होती है डेढ़ टाइम्स इफेक्टिव स्पैन जो होता है उतनी होती है।
अगला क्वेश्चन देखिए, जो कवर होती है, आपने देखा होगा कि कवर आप प्रोवाइड करते हैं फुटिंग के लिए 50 एम एम प्रोवाइड करते हैं, ऐसे कॉलम के लिए 15 होती है, कई केसेस में 20 होती है, सॉरी कॉलम नहीं स्लैब के लिए होती है, कॉलम के लिए 25 होती है। इस तरह से आप कवर प्रोवाइड करते हैं। तो उसका बोल रहा है कि क्या मेन मोटिव होता है, इसेंशियल क्यों, ज़रूरी क्यों होती है, ताकि जो आपको एटमॉस्फेयर होता है उससे थोड़ी बहुत प्रोटेक्शन जो वो मिल सके। ऑप्शन बी हमारा आंसर हो जाएगा, protect from external harmful substance जो होते हैं उसके लिए आप कवर प्रोवाइड करते हैं। अगर आपने कवर नहीं प्रोवाइड की होगी तो एटमॉस्फेरिक के इफेक्ट में आने से हमारा जो स्टील होता है उस पर जंग लग सकता है, तो इस वजह से हमारा स्ट्रक्चर जो है कोलैप्स हो सकता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, द मिनिमम टेंशन रेनफोर्समेंट जो आप बीम में प्रोवाइड करते हैं वो कितनी होती है, तो वो इतनी होती है, ये इंपॉर्टेंट है, मैक्सिमम इतनी या फिर, अ, 4% आप प्रोवाइड करते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, the bearing of a lintel is, bearing जो होती है लिंटल की कितनी होती है इन चारों में से, 10, 15, 20, 30 सेंटीमीटर कितनी होती है, तो 15 सेंटीमीटर या फिर 150 एम एम होती है या फिर 0.15 मीटर होती है। ये दो तीनों इंपॉर्टेंट है। तो मैक्सिमम के बारे में मैंने आपको बताया था कि टेंशन रेनफोर्समेंट मैक्सिमम कितनी प्रोवाइड करते हैं, 4% प्रोवाइड करते हैं। इन केस अगर आपका डबली रेनफोर्स बीम आ जाता है तो उस केस में आप 8% प्रोवाइड करते हैं, क्योंकि 4% कंप्रेशन जोन की 4% जो होती है टेंशन जोन की, दोनों 8 हो जाती है। अब ये क्वेश्चन देखिए, एक न्यूमेरिकल पूछा गया था एच पी जे ई में और, अ, एस एस सी जे ई में। तो यहाँ पर क्या बोला जाता है कि हमारे पास एक कैंटिलीवर का रेनफोर्स बीम का जिसकी लेंथ या फिर स्पैन 4 मीटर का है, उसका क्रॉस सेक्शन डेढ़ सौ इंटू डेढ़ सौ एम एम था। अगर हमें उसकी लेटरल स्टेबिलिटी एंड डिफ्लेक्शन को चेक करना है तो क्या होगा, किस में वो फेल होगा, तो वो दोनों में ही फेल हो जाता है। हमने ये क्वेश्चन आपको न्यूमेरिकल के तौर पर करवाया था अपनी आरसीसी की सीरीज में, अगर आपने नहीं देखा है तो जाकर आप देख सकते हैं। ऑप्शन सी हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, तो final, uh, deflection due to all loads including effect of temperature, creep, shrinkage and measure from the cast level of support for floor, roof, slab, horizontal member should not exceed. तो फाइनल डिफ्लेक्शन जो होती है वो एल बटे दो सौ पचास होती है। ऑप्शन सी हमारा आंसर हो जाएगा। अब ये वाला क्वेश्चन देखिए, assumption made in the theory of reinforced concrete beam is that. Assumption क्या होती है रेनफोर्स बीम की थ्योरी जो होती है उसमें, तो इसमें जो होता है कि टेंसाइल स्ट्रेस जो होता है वो सिर्फ स्टील रेनफोर्समेंट ही उसको सहन कर सकती है, एंड जो स्टील एंड कंक्रीट जो होता है वो दोनों ही स्ट्रेस्ड होते हैं उस अपनी इलास्टिक लिमिट तक, ये भी सही है। सो, uh, सफिशिएंट बॉन्ड भी इन दोनों के बीच में बनना चाहिए। All option are correct, D हमारा आंसर हो जाएगा।
अगला देखिए, डीप बीम जो होता है हम डिज़ाइन करते हैं, किसके लिए डिज़ाइन करते हैं? डीप बीम जो होता है सिर्फ हम बेंडिंग मोमेंट के लिए डिज़ाइन करते हैं, B D, B D, bending moment, deep beam. इस तरह से ट्रिक बनाकर आप याद कर सकते हैं इसको। अगला क्वेश्चन देखिए, if the staff reading of succeeding point is smaller, staff reading जो है कोई सक्सीडिंग पॉइंट की वो स्मॉलर है then that of preceding point, तो वो क्या इंडिकेट करता है? तो ये इंडिकेट करता है कि हम चढ़ाई पर है, ए राइज पर है। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट वन देखिए, the line passing through the intersection of horizontal and vertical cross hair and optical centre of the object glass and its continuation, तो उसको हम क्या बोलते हैं? लाइन ऑफ कॉलिमेशन। सी इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। अब नेक्स्ट देखिए, इन परपेंडी-, परमानेंट एडजस्टमेंट जो होती है डम्पी लेवल की, the principle reverse state that if the error exist in certain part of an instrument is on reversing that is revolving through 180 position the part of, तो क्या होता है जो पार्ट होता है तो वो दो गुना हो जाता है, डबल हो जाता है। बी इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। अब नेक्स्ट देखिए, which of the following expression is used for calculation of R L of a point. Reduced level जो होता है कौन सा एक्सप्रेशन यूज करते हैं हम कैलकुलेशन ऑफ आर एल के लिए, तो इस क्वेश्चन में आंसर हमारा reduced level of previous points minus fall, ये हम करते हैं, ऑप्शन डी आंसर बन जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, correction of length due to reduction mean sea level is. Correction जो होती है लेंथ की किसकी वजह से, due to reduction to mean sea level, वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है मेजर लेंथ के। ऑप्शन 1 इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। अब ये भी एक न्यूमेरिकल है, ये भी हमने अपनी आरसीसी में करवाया है आपको। तो what should be the height of light house so that it can be visible from a distance of three metre, sorry 3 kilometre. बोल रहा है कि एक लाइट हाउस है उसकी हाइट कितनी होगी ताकि हम उसको 3 किलोमीटर की डिस्टेंस से भी देख सके, तो वो इतनी हाइट होगी। बी हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए क्या बोल रहा था, डिफरेंस बिटवीन किसके बीच में, last reduced level and first reduced level वो किसके बराबर होता है। डिफरेंस हमें फाइंड आउट करना है, last and first reduce level जो होता है वो क्या होता है। तो इस क्वेश्चन में हमारा आंसर सी आंसर होगा, difference between sum of back and fore side, यही डिफरेंस होता है। अगला क्वेश्चन देखिए, तो correction of refraction for a distance D between the staff and instrument, तो वो प्रोपोर्शनल टू डी होती है, सॉरी प्रोपोर्शनल टू डी ये वाला होगा, ये नहीं होगा, डी स्क्वायर होता है।
अगला क्वेश्चन देखिए, which of the following is true for correction for curvature के लिए, तो हमारा आंसर बी आंसर हो जाएगा, ये सही है। अगला और लास्ट क्वेश्चन देखिए, आपको अपना स्कोर भी कमेंट बॉक्स में लिखना है और अगर आप प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो आप हमारी वेबसाइट पर जा सकते हैं। जितने भी मॉक टेस्ट हमने आपको करवाया वो अपनी हम, आपको हमारी वेबसाइट पर मिल जाएँगे। धीरे धीरे हम पब्लिश कर रहे हैं, थोड़े बहुत हमने पब्लिश कर दिए हैं, जैसे कि फ्लूइड मैकेनिक्स है और ऑलमोस्ट हमने ख़त्म कर दिया है, तो आप जा सकते हैं वेबसाइट पर। तो देखिए, the height of any points, any points की height with respect to mean sea level is called, वो होता है स्टेडम, डेटम। ऑप्शन बी हमारा आंसर हो जाएगा। तो फ्रेंड्स ये थे हमारे मोस्ट 50 क्वेश्चन। कमेंट बॉक्स में अपना स्कोर लिखिए कि आपने कितना स्कोर किया है, और 25 या 3 हमने आपको होमवर्क के लिए दिया है, वो आप, अ, कमेंट कीजिए कि क्या आंसर होगा। मिलते हैं ऐसी नेक्स्ट वीडियो में।